दोस्तो अगर आप भी इंडिया को सपोर्ट करते हो और सूर कुमार यादो की कप्तानी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना मत बूलिएगा दोस्तो टीम इंडिया ने T20 सीरीज अपने नाम कर भारतिय फैंस के दिल में जगा बनाने में कामयाब साबित हुई दोस्तो पांचवे T20 मुकाबले से पहले कप्तान शूर कुमार यादो ने कह दी बड़ी बात जिसे सुनकर आपका भी सीना गर्व से चोड़ा हो जाएगा बताएंगे अगिर क्या कहा सूर कुमार यादो ने उससे पहले चोथे T20 आई मुकाबले में रिंकु सिंग और जितेश सर्मा की तापर तोर बैटिंग कैसी लगी कमेंट सेक्सन में जरूर बताएं दोस्तो अस्टेलिया से खेले जा रहे पाँच मैचों की T20 आई सीरीज में भारत ने तीन एक से इस सीरीज को अपने नाम कर लिया लेकिन भारतिय कप्तान सूर कुमार यादो की जीट की भूख अभी मिटी नहीं और बोल दी बड़ी बात दोस्तो जैसा की आपको पता है अस्टेलिया ने टीम इंडिया को वर्ल्ड कप के फाइनल में हरा कर टीम को ही नहीं बलकि भारतिय फैंस के दिलों को भी चोट पहुचाया है जिसके बाद अस्टेलिया से चल रहे टी टॉन्टी आई सिरीज में बारत ने अपना बदला पूरा कर लिया लेकिन सूर कुमार यादो की भूख अभी मिटी नहीं दोस्तो भारतिय टीम ने चोटे मुकाबले में अस्टेलिया को बीच रन से हरा कर ये सिरीज अपने नाम कर लिया जिसके बाद सूर कुमार यादों ने कहा अभी हम वर्ल्ड कप का हार बुला नहीं पाए हैं जिस तरह अस्टेलिया में वर्ल्ड कप फाइनल में हमें मात दी है उसी तरह इस सूरिया के पांचवे मैच में अस्टेलिया को हम जरूर सबख सिखाएंगे दोस्तों सूरिया ने कहा सीरिस तो हम जीत गए है लेकिन आखरी मुकाबले में इजट भी जीतना है और अस्टेलिया को चार एक से मात देनी है तो दोस्तों सूरिया का बयान अस्टेलिया के खिलाफ जायज है या नहीं कमेंट में जरूर बताएं और वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा दोस्तों मिलते हैं नेक्ट वीडियो में जै इन जै भारत